देखिए, बिहार में बड़ी बहाली की गई, लेकिन उस बहाली में कहीं ना कहीं कोई त्रुटियां पाई जा रही हैं। लगातार जो छात्र है पीएससी टीचर बहाली सप्लीमेंट्री की रिजल्ट की मांग कर रहे हैं। निखिल, अब क्या आयोग सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी करेगा या पीपीएससी फेज टू की पहली जो भर्ती है वो हो जाएगी? हमारे साथ पूर्व एमएलसी आज़ाद गांधी हैं, आरजेडी से एमएलसी हैं। कैसे देखते हैं, छात्र परेशान हैं निखिल, tejashwi yadav तो कहते हैं हम रोजगार दे देंगे।
देखिए, बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन ने बड़ा ईमानदारी से परीक्षा लिया।
हम्म।
आपने देखे बहुत मेहनत हुआ।
हम्म।
बीपीएससी के चेयरमैन और तमाम सदस्यों को मैं बधाई देना चाहता हूं कि जो उनकी जो सोच थी परीक्षा लेने का, जो व्यवस्था था, लोगों ने अनुकरण किया, दूसरे राज्य के लोग किया है।
हम्म।
और किसी व्यक्ति का एक नंबर से छूट गया है, किसी का दो नंबर से छूट गया है, किसी का जो है जाति, अगर कोई लड़कियां जो है बहुत बवाल पैदा कर रही है कि वो जो है उसका वो दलित समाज से घर से आ रही है और शादी दू-, दूसरे समाज से कर लिए, तो सर्टिफिकेट तो दलित समाज का चाहिए वहाँ का, जहाँ उसका बाप का जो एड्रेस है, जो बाप की जो जाति होती है लड़की का, वही जात होता है।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह में भी कई झंझट हमने बीपीएससी में देखा कि लोगों के नासमझी के कारण जो है लोग नहीं समझ रहे हैं। अब ये यादव का लोग प्रमाण पत्र लगा रहे हैं। अब जात के मान के चलिए हम शेड्यूल कास्ट के हैं और राजपूत का सर्टिफिकेट जिस घर में हमारी शादी हुई है तो, तो सामान्य श्रेणी में आ जाएगा, वो वैकेंसी सामान्य श्रेणी में हो जाएगा। तो इस तरह की कई घटनाएं घटी है, कई बातें हुई है और ये तमाम लोगों से आवेदन लिया जा रहा है। बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन का जो मॉनिटरिंग सेल है वो तमाम लोगों से जो है आवेदन मांग रहे हैं कि किसको क्या दिक्कत है। अगर कोई दिक्कत में कमी अगर होगा, सुलझने लायक अगर होगा काउंसलिंग में, तो उस पर पुनर्विचार किया जाएगा। देखिए, हमने तो कई लोगों का रिजल्ट निकलवा दिया, लेकिन जब काउंसलिंग में जा रहे हैं तो काउंसलिंग में कहीं न कहीं फॉल्ट पाया जा रहा है कई लोगों का। अब फॉल्ट पाना तो उसके कागज़ का दोष है, वो मेरा दोष नहीं है, सरकार का दोष नहीं है।
नहीं आज़ाद जी, ये कहा ये कहा जा रहा है कि बीपीएससी और शिक्षा विभाग के आपस में समन्वय नहीं होने के कारण ये गलतियां हुई हैं।
देखिए, शिक्षा विभाग का काम होता है बीपीएससी को दे देना।
हम्म।
What is the function of the Bihar Public Service Commission? Bihar एक आयोग है, एक कमीशन है, जो कि हर विभाग कहती है कि हमको इतना चाहिए, सीट चाहिए, हमको एडिशनल कलेक्टर इतना चाहिए, हमको कलेक्टर चाहिए, तो यूपीएससी लेता है, इधर जितना पदाधिकारी हैं बीपीएससी लेता है। तो शिक्षा विभाग ने सिर्फ यह बीपीएससी को कहा कि हमको एक लाख शिक्षक चाहिए, आप सब व्यवस्था करिए।
तो बीपीएससी ने वैकेंसी निकाला, विज्ञापन निकाला और इस विज्ञापन के आलोक में लोगों ने परीक्षा दिया, बैठा, काउंसलिंग हुआ, काउंसलिंग में भी छट रहे हैं लोग। अब किसी का मार्कशीट जो है, जो काउंसलिंग हुआ, जो कट ऑफ तैयार किया गया उसका बीपीएससी का जो कट ऑफ है, वो एक निर्धारित तरीके से तैयार हो जाता है कि कितना लाख लोग फॉर्म भरे हैं और कितना लाख का कट ऑफ तिहत्तर प्रतिशत है अगर कट ऑफ जा रहा है तो हम किसी का जो है बहत्तर आ रहा तो बहत्तर वाला को तो तकलीफ है ही, लेकिन उसके लिए भी सेकेंड सूची निकलने की संभावना है। बीपीएससी ऐसा विचार जो है कर रही है कि जो अगर मान मान के चलिए कि काउंसलिंग में जो अभ्यर्थी छट रहे हैं, कागज़ उनका कहीं ना कहीं फॉल्स पाया जा रहा है, कुछ त्रुटियां नज़र आ, आ रही है, तो उन कागजों के बदले जो है दूसरे लोगों का चयन हम सेकेंड लिस्ट में किया जाएगा, ऐसी संभावना है। पक्की बातें मैं नहीं बता रहा हूं, लेकिन लोग इस पर विचार कर रहे हैं।
एक अंतिम सवाल है, छात्र सप्लीमेंट्री रिजल्ट की मांग कर रहे हैं और जो दूसरे फेज की बहाली हुई है उसके उससे पहले सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी कर दिया जाए, ये छात्र मांग कर रहे हैं। क्या आपकी सरकार जो है आयोग से बात करेगी? क्या छात्रों के भविष्य के साथ जो है कोई खिलवाड़ ना हो और सप्लीमेंट्री रिजल्ट जो है वो जल्दी जारी हो?
देखिए, तेजस्वी सरकार वादा के बड़ा पक्के लोग हैं, नीतीश जी हो या तेजस्वी जी हो। सरकार तो कई वर्षों से भारतीय जनता पार्टी के साथ नीतीश जी चला रहे थे, लेकिन बाधक बना हुआ था भारतीय जनता पार्टी। अब जो है tejashwi yadav <clears throat> जी की जो सरकार है, उनके जो लोग हैं, मुख्यमंत्री पर स्वतंत्रता दे दिए कि नहीं ये बहाली होनी चाहिए लोगों का। 10 लाख हमने टारगेट पूरा किया कि एक साल में हम विधानसभा का चुनाव आते आते 10 लाख लोगों को हम रोजगार देंगे। तो 10 लाख लोगों को रोजगार में हम लोगों को लगभग 3 लाख से ऊपर 3.5 लाख हम लोग जा रहे हैं, 4 लाख। <clears throat> तो हम वादे के अनुकूल हैं और अगर सप्लीमेंट्री रिजल्ट की बात अगर लोग कर रहे हैं <clears throat> तो इसके लिए भी सरकार विचार कर रही है। समन्वय दोनों में पक्का है, शिक्षा विभाग में भी और सरकार में भी, दोनों में कहीं कोई डिफरेंसेस नहीं है, बीपीएससी में डिफरेंसेस नहीं है। तमाम के तालमेल से जो निर्णय होगा वो जनहित के लिए होगा और अभ्यर्थियों के हित के लिए होगा।
तमाम छात्रों को क्या कुछ कहना चाहेंगे?
हम तमाम छात्रों का कहना चाहते हैं कि धैर्य रखें और तैयारी करें आगे का, हो सकता है कि नहीं भी हो, लेकिन तैयारी में कमी नहीं करनी चाहिए, रखनी चाहिए। बिहार के छात्र काफ़ी मेधावी छात्र हैं, बिहार के लोग बाहर में जा कर के कंपटीशन तैयार कर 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 के किए हुए हैं। अगर आप राजस्थान में जो जनरल सीट पर जो वहाँ हो रहा है, आप देखिएगा हिमाचल में, मध्य प्रदेश में, कई राज्यों में बिहार जो है अव्वल आ जाता है रिजल्ट के मामले में। बिहार से सब लोग डरते हैं कि अरे भाई बिहारी बिहार के छात्राओं से दूर रहो, छात्र छात्राओं से, क्योंकि प्रतिभा है। तो शांति बनाए रखें, धैर्य बनाए रखें और जो भी सरकार का जो निर्णय होगा वादा के अनुकूल आपके हित के लिए होगा, यह मुझे पूरा भरोसा है।
देखिए, पूर्व एमएलसी राजद के हैं आज़ाद गांधी, उन्होंने भरोसा दिला दिया है, सप्लीमेंट्री रिजल्ट भी जल्द जारी हो जाएगा। छात्र जो हैं वो नाखुश ना हो। इस तरह के तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें Deswa News के साथ। धन्यवाद।